स्टूडेंट्स, तो शुरू करते हैं आज की कंप्यूटर क्लास। जैसा कि तुम अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, ये सिलेबस है बेटा तुम्हारा। तो सबको पता है हम कौन सी यूनिट कर रहे हैं, जुलाई वाली, ठीक है। और हमने कहाँ तक कर लिया कल? स्पीकर तक, स्पीकर तक कर लिया था ना। तो आज हमारा टॉपिक है मेमोरी यूनिट, ठीक है। तो एक बार नोट्स पे चलते हैं। ये डायग्राम याद है, हमने फर्स्ट यूनिट में किया था, कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर, जिसको हम ब्लॉक डायग्राम ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं, ठीक है। अब इस डायग्राम को दोबारा देखो, आज मैं बताता हूं। देखो, इनपुट यूनिट, इनपुट यूनिट कर ली ना तुमने, जिसमें कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक वगैरह ये पढ़ी थी हमने, यानी कि कंप्यूटर को इनपुट कैसे देते हैं, ठीक है। आउटपुट यूनिट कल तुमने पढ़ ली, कंप्यूटर हमको आउटपुट कैसे देता है, कैसे कैसे देता है, मॉनिटर के थ्रू, प्रिंटर के थ्रू, स्पीकर के थ्रू, ठीक है। बीच में आ गया सीपीयू। सीपीयू की डेफिनेशन भी तुमने पढ़ी है फर्स्ट यूनिट में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी बोलते हैं। कंट्रोल यूनिट भी तुमने पढ़ी डेफिनेशन, कि जो सबको कंट्रोल करता है। एएलयू की फुल फॉर्म तुमने पढ़ी, arithmetic and logical unit, first unit में ही, जो कि मैथमेटिकल काम करता है। अब हमारी बच गई मेमोरी यूनिट, ठीक है। तो इसको निपटाएंगे हम आज, मेमोरी यूनिट को पूरा तो नहीं करेंगे, बस थोड़ा थोड़ा करेंगे मेमोरी यूनिट, ठीक है। तो मेमोरी यूनिट पढ़ेंगे, ठीक है। अब तुमको पता लगा हम ये क्यों पढ़ रहे थे सारा, input unit, output unit, CPU. हमको ये डायग्राम ही पढ़ना है पहले दो यूनिट्स में, ये मान लो, ठीक है। तो मेमोरी यूनिट पे चलते हैं बेटा। अब मेमोरी यूनिट की डेफिनेशन पढ़ो बेटा सबसे पहले। <clears throat> आज का टॉपिक है memory unit. It stores the data. ये क्या करता है, किन किन चीजों को स्टोर करता है, सेव करता है अपने अंदर। देखो मेमोरी क्या होती है, याददाश्त। जैसे तुम्हारे फोन, जो तुम्हारे हाथ में अभी फोन है, उसकी भी कुछ मेमोरी है, है ना मेमोरी। जैसे तुम बोलते हो भाई चौसठ जीबी का है, बत्तीस जीबी का है, ठीक है। इसी तरह कंप्यूटर की भी मेमोरी होती है, लेकिन कंप्यूटर की थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, जैसे ढाई सौ जी बी, पाँच सौ जी बी, एक हज़ार जी बी, ठीक है। वो आगे बात करेंगे। तो मेमोरी किस काम आती है, अपने डाटा को, जो तुम्हारी सूचना है, तुम्हारा डाटा है, इंफॉर्मेशन है, उसको सेव रखने के लिए। जैसे तुम अपने गाने, मूवीज, फोटो सेव रखते हो ना अपने फ़ोन में, इसी तरह कंप्यूटर में भी अपने डाटा को सेव रखने के लिए मेमोरी का यूज होता है। तो मेमोरी यूनिट की डेफिनेशन में क्या लिखोगे, ये क्या क्या चीज़ को स्टोर करता है, It stores data, जो तुम्हारा डाटा है उसको, इंस्ट्रक्शंस, जो तुम कंप्यूटर को निर्देश देते हो, इंस्ट्रक्शन देते हो उनको, इंटरमीडिएट रिजल्ट ऑफ कैलकुलेशंस, गणना करते हुए बीच में जो रिजल्ट आते हैं उनको, आइदर टेम्परेरीली और परमानेंटली, या तो कुछ देर के लिए स्टोर करता है, ठीक है, या फिर परमानेंटली हमेशा के लिए। इस चीज को आगे पढ़ेंगे, ठीक है। मेन तुमको यही याद रखना है कि मेमोरी यूनिट का काम होता है डाटा इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करना, या तो टेम्परेरी तौर पे या फिर परमानेंट तौर पे, ठीक है। अब जो हमारी मेमोरी है, कंप्यूटर की मेमोरी, उसको हमने दो हिस्सों में बांटा हुआ है, ठीक है। दो टाइप की मेमोरी होती है, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है मेन मेमोरी। नहीं जी, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, एक होती है सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। देखो जैसे तुम्हारा फोन है, उसमें तुम ये बोलते हो ना कि भाई जो चार जीबी और चौंसठ जीबी, तुम क्या बोलते हो, चार जीबी तो रैम है और चौंसठ जीबी मेमोरी है, ऐसे ही बोलते हो ना। तो इसी तरह कंप्यूटर की मेमोरी भी दो हिस्सों में बटी होती है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। तो आज हम सिर्फ प्राइमरी मेमोरी पढ़ेंगे, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी को, छोटे वाली मेमोरी को क्या बोलते हैं, मेन मेमोरी, ठीक है। अब चलते हैं आगे, प्राइमरी मेमोरी के बारे में पढ़ना है। It is also known as internal memory. इसको हम क्या बोलते हैं और internal memory. It is placed on motherboard of computer in form of chips. ये बोल रहा है कि ये मेमोरी कहाँ पे होती है, जो कंप्यूटर का मदरबोर्ड है ना उसके ऊपर होती है, और कैसी होती है, चिप्स की फॉर्म में। अब तुमको दिखाता हूं इसका फोटो प्राइमरी मेमोरी का। ये देखो बेटा, ये प्राइमरी मेमोरी है, रैम और रोम दोनों प्राइमरी मेमोरी है, ठीक है। ये चिप्स जैसी होती हैं, चिप्स जैसी है ना ये, ये भी देखो चिप्स जैसी हैं, ये भी चिप्स जैसी हैं। तो रैम रोम क्या है, दोनों प्राइमरी मेमोरी। और ये कहाँ लगी होती हैं, मदरबोर्ड के ऊपर। अब तुमको मदरबोर्ड दिखाता हूं। देखो जैसे ही तुम, अ, अपना वो जो सीपीयू होता है जो अपना टेबल पे रखा रहता है उसको खोलोगे ना, उसके अंदर ऐसा बोर्ड मिलेगा, ठीक है। इसको बोलते हैं बेटा मदरबोर्ड, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या होता है, देखो ये रैम, रैम कहाँ पे लगती है, वो लंबे वाली चिप्स यहाँ पे, इनके अंदर, इनके अंदर उनको घुसा देते हैं चिप्स को। देखो फिर दिखाता हूँ, ये वाली जो ये लंबे वाली है ना, जिनको हम रैम बोलते हैं, इनको कहाँ लगाते हैं मदरबोर्ड में? यहाँ पे। लैब में आओगे जब सीपीयू खोल के तुमको दिखाऊँगा, खुद लगा के देखना इसमें। ये होती है रैम, ठीक है। जैसे तुम्हारे फ़ोन में भी रैम होती है ना, चार जी बी, छः जी बी, दो जी बी, वही इसी तरह कंप्यूटर की भी रैम होती है चार जी बी, आठ जी बी तक। यहाँ लगती है बेटा मदरबोर्ड में। और जो रोम है, ये वाली, ये वाली जो ये रोम चिप है, ये भी प्राइमरी मेमोरी है। ये कहाँ लगती है? यहाँ पे। ये मदरबोर्ड के ऊपर रखी रहती है। देखो देखो, एक ये रखी हुई, एक ये रखी हुई, समझे अब? तो जो प्राइमरी मेमोरी है हमारी, वो कहाँ होती है? कोई पूछे तुमसे तो बहुत बताना है कि भाई हम प्राइमरी मेमोरी को इंटरनल मेमोरी भी बोलते हैं। इंटरनल मेमोरी इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये तो इंटरनल का मतलब क्या होता है? अंदर, ठीक है। हम इनको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये अंदर रखी होती हैं। अंदर कहाँ? सीपीयू के अंदर, मदरबोर्ड के ऊपर। और कैसी होती हैं? चिप्स की फॉर्म में, ठीक है। अब देखो, अगर एग्जाम में आ जाए ना तो इतना भी अगर पहली तीन लाइन भी लिख दोगे ना तो बहुत है ये, ठीक है। अब एक्स्ट्रा पढ़ते हैं जिसको तुम एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कॉपी में जरूर लिखना है समझने के लिए। फॉर एनी प्रोसेसिंग, किसी भी डाटा को प्रोसेस करने के लिए the data and instructions required for it must be first placed into primary memory, then only they can be processed. ये बोल रहा है कि अगर तुमको कुछ भी चलाना है कंप्यूटर में तो कैसे चलता है वो, उसको हम सबसे पहले सेकेंडरी मेमोरी से, बड़े बड़े वाली मेमोरी से कहाँ लेके आते हैं? प्राइमरी मेमोरी में, छोटी मेमोरी में, तभी वो चल पाता है, ठीक है। The output stored, the output is stored in main memory before being transfer to output device. यहाँ पे बोल रहा है कि तुमने मान लो काम कर लिया अपना, उसके बाद जो आउटपुट जनरेट की कंप्यूटर ने, वो परमानेंटली स्टोर होने से पहले कहाँ पे होती है? प्राइमरी मेमोरी में, ठीक है। इसको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। मेन लाइन हमको जो है पहली तीन लाइन ही याद करनी थी, इसको बस लिख लिख लेना, याद करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। CPU can work with information stored in the main memory. ये बोल रहा है सीपीयू सिर्फ किस पे काम करता है? जो मेन मेमोरी में डाटा है, यानी कि जो प्राइमरी मेमोरी है। Their storage capacity is limited, जैसा कि मैंने बताया था इनकी स्टोरेज कैपेसिटी थोड़ी होती है। जैसे हमारी जो फ़ोन की भी रैम होती है वो कितनी होती है? दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, ठीक है। इसी तरह कंप्यूटर की भी ये जो प्राइमरी मेमोरी है, छोटे वाली मेमोरी है जिसको हम मेन मेमोरी भी बोलते हैं, ये छोटी होती है और महँगी होती है, ठीक है। अब ये कितने टाइप की होती है मैंने तुमको पहले ही दिखा दिया, ठीक है। दो टाइप की होती है, कौन कौन सी? रैम और रोम, ठीक है। मैंने दिखाया था ना अभी ये।
ठीक है, तो सिर्फ आज की क्लास का सिर्फ क्या याद रखना है, हमने क्या पढ़ा है, मेमोरी कितने टाइप की होती है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। ठीक है, प्राइमरी मेमोरी के और क्या-क्या नाम है, मेन मेमोरी और इंटरनल मेमोरी। इंटरनल मेमोरी इसको क्यों बोलते हैं प्राइमरी मेमोरी को, क्योंकि ये अंदर होती है मदरबोर्ड के ऊपर। कैसी होती है, चिप्स की फॉर्म में। ठीक है, उसके बाद हमने दो टाइप कौन से देखे प्राइमरी मेमोरी के, रैम और रोम। रैम और रोम पढ़ेंगे कल। ठीक है, सिर्फ इतना याद रखना है। ओके, तो एक काम करना, इसको इतना लिख लो आज। ठीक है, मेमोरी की डेफिनेशन पढ़ ली, दो types of memory, primary memory जिसको हम मेन मेमोरी बोलते हैं, जिसको हम इंटरनल मेमोरी बोलते हैं। ठीक है, उसके हमने दो टाइप देख लिए, primary memory is of two kinds, RAM और रोम। रैम और रोम पढ़ेंगे कल। Okay, thank you.